वाचिक परंपरा में कथा कहानी लोक जीवन का आधार रही हैं। लोक कथाएं अगर लोक गायकों ने जीवित रखी तो आगे चलकर वो नानी दादी की कहानियों के रूप में बच्चों तक पहुंची। इन कहानियों में रोचक कथानक के साथ साथ पहाड़, नदी, जंगल, जीव जंतु, पक्षी, राजा रानी, प्रजा के माध्यम से जो सबसे बड़ा जीवन मूल्य सामने निकल कर आता है वो है संबंधों की मधुरता का स्वाद। तमाम उतार चढ़ाव के बाद एक सुखी अंत जो जीवन जीने की लालसा जगाए रखे। ऐसे ही तत्वों से भरपूर एक रोचक lok Katha लेकर mann ke mausam में शामिल हो रही हैं बुंदेली कथाकार उपन्यासकार Dr Usha Saxena. कहानी का शीर्षक है Sant Basant. तो उषा जी, बहुत स्वागत है आपका mann ke mausam में। नमस्कार।
नमस्कार नीलम जी।
चलिए शुरू करते हैं फिर बुंदेली lok Katha Sant Basant.
किसी गांव में एक गरीब ब्राह्मण रहता था। वह पूजा पाठ, यज्ञ हवन, कथा वाचन आदि के द्वारा जीविकोपार्जन करता था। उसकी पत्नी बहुत लड़ाका और कलहप्रिय थी। एक दिन ब्राह्मण को पास ही के राज के राजा से दान में गाय मिली।
जी।
ब्राह्मणी बहुत प्रसन्न हुई। जब तक गाय स्वस्थ रही और परिवार के काम आती रही, ब्राह्मणी ने उसकी बहुत सेवा की। जैसे ही वो दुर्बल हो गई,
जी।
दूध देना बंद कर दिया।
हम्म।
ब्राह्मणी ने ब्राह्मण से कहा, इसे जंगल में छोड़ आओ।
अरे।
ब्रा, हाँ, ब्राह्मण ने विवश होकर गाय को जंगल में छोड़ दिया।
हम्म।
जंगल में गाय की मित्रता एक बाघिन से हुई।
अच्छा।
हाँ, दोनों के बच्चे भी आपस में घुल मिल गए। गाय के बच्चे का नाम था बछराज और बाघिन के बच्चे का नाम था बघराज।
बड़े निराले नाम थे भाई।
<laughs>
<laughs>
एक दिन जब बछराज और बघराज जंगल में खेलने गए थे तो बाघिन की नियत बदल गई।
हम्म।
उसने गाय को मारकर खा लिया। जब दोनों बच्चे वापस लौटे और बघराज ने माँ से गाय मौसी के बारे में पूछा, उसने सही बात बता दी।
हम्म।
बछराज फूट फूट कर रोने लगा तो गुस्से में भरकर बघराज ने अपनी माँ को मार डाला।
ले, उन्होंने भी बदला ले लिया।
अब दोनों अकेले रह गए।
हम्म।
बछराज बहुत भोला और सीधा था। बघराज ने उसके गले में बैलों की घंटियां बांध दी और कहा, जब उस पर कोई मुसीबत आए तो वो इसे बजा दे। वह जहां भी, हाँ, वो जहां भी होगा उसकी रक्षा के लिए आ जाएगा।
अच्छा। हम्म।
बछराज अक्सर मजाक में घंटियां बजा देता और <laughs> बघराज क्रोधित होता।
<laughs> हम्म।
एक दिन बछराज सचमुच ही संकट में फंस गया।
सचमुच। जी जी।
एक शिकारी ने फंदा फेंका और बछराज उसमें फंस गया।
हम्म।
बहुत कोशिश करने पर भी फंदा नहीं छूटा।
हम्म।
उसने घंटियां बजाई, लेकिन बघराज ने सोचा झूठ फूट में घंटियां बजा रहा होगा।
हम्म।
वो अपने काम में लगा रहा।
हम्म।
जब कुछ देर बाद बघराज लौटा और बच्छराज को मृत देखा तो इतना दुखी हुआ, उसने भी प्राण त्याग दिए।
लो भाई, ये तो कहानी खत्म हो गई लगता है।
हाँ, है, नहीं,
जी।
जिस जगह दोनों मित्रों की मृत्यु हुई थी वहां पर एक पोर वाले दो पेड़ उगे।
बा, बांस के पेड़ उगे।
हाँ, बांस के पेड़ उगे।
हम्म,
रात को हवा चलती तो उनमें से संगीत के मधुर प्यारे प्यारे स्वर निकलते और जंगल में उनके मधुर स्वर गूंजते।
जी।
कुछ समय बाद ही पास के राज में राजकुमारी का ब्याह पड़ा।
हम्म।
उसने राजा से कहा, पिताजी, मैंने प्रण किया है, जब एक पोर वाले बांसों का मंडप बनेगा तभी मैं ब्याह करूंगी।
वाह वाह।
<laughs> अब राजा के आदमी चारों ओर दौड़े और वे ही बांस उखाड़ लाए जो बच्छराज और बघराज के शरीर पर उगे थे।
हम्म। अच्छा।
हाँ, राजकुमारी का ब्याह हो गया, लेकिन अचानक ही दोनों पास फट गए और उनमें से दो बहुत सुंदर बालक निकले।
हम्म।
इ, इत, हाँ, इतने प्यारे जैसे सूरज और चांद।
वाह वाह, कहानी में एक से एक चमत्कार होते ही चले जा रहे हैं। जी।
राजा रानी उन्हें देखकर मोहित हो गए।
हम्म।
उन्होंने उनका नाम रखा संत और बसंत।
अच्छा।
संत और बसंत राजकुमारों की तरह महल में पलने लगे। वे बड़े ही सुंदर और होनहार थे।
हम्म। हम्म।
संत और बसंत जब थोड़े बड़े हुए तो रानी की मृत्यु हो गई। राजा ने दूसरा ब्याह कर लिया।
हम्म।
नई रानी संत और बसंत से बहुत चिढ़ती थी।
हम्म।
उसने राजा से संत और बसंत की झूठी शिकायतें की। राजा ने दोनों को राज से निकाल दिया।
अरे।
हाँ, भूखे प्यासे दोनों राजकुमार एक सुनसान जंगल में पहुंचे और थक कर एक पेड़ के नीचे लेट गए।
हम्म।
संत लेटते ही सो गया और बसंत जागकर उसकी रखवाली करने लगा।
जी।
उस पेड़ पर एक तोता और मैना रहते थे।
हम्म।
बसंत पक्षियों की बोली समझता था।
हम्म।
उसने सुना तोते ने मैना से कहा, मैना रानी, ये दोनों राजकुमार हैं, नई रानी ने निकाल दिया है, कितने प्यारे हैं दोनों।
हम्म।
मैना ने कहा, तोते भाई, एक बात बताऊं, अगर कोई मेरा मांस खा ले तो दो लाल नग रोज उगला करे।
हम्म। जी।
तोते ने कहा, अच्छा, मैं भी एक बात बताता हूँ, अगर कोई मेरा मांस खा ले तो उसे सुबह उठते ही राज्य मिल जाएगा।
अरे, ये तो बड़ी आश्चर्य की बात है।
सुंदर। फिर मैना ने कहा, एक काम करते हैं, हम दोनों नीचे आग में कूद जाते हैं, दोनों राजकुमार हमारा मांस खा लेंगे और इनकी मुसीबत दूर हो जाएगी।
हम्म। हम्म।
दोनों ने तुरंत आग में कूदकर जान दे दी।
हम्म।
अब बसंत ने संत को जगाया और उसे तोते का मांस खाने को दिया, स्वयं मैना का मांस खोया।
हम्म।
खाने के बाद, हाँ, मैना का मांस खाया उसने।
खाया हमने लिया। हम्म।
खाने के बाद बसंत सो गया और संत जागकर रखवाली करने लगा। सुबह जब बसंत सो रहा था तो संत एक जानवर की आहट सुनकर तीर कमान लेकर उसके पीछे दौड़ा।
अच्छा।
हाँ, भागते भागते वो रास्ता भूल गया और एक फाटक के बाहर ही सो गया।
हम्म।
वहां जहां वो पहुंचा था ना, उस राज में राजा के निसंतान मृत्यु हो गई थी।
हम्म। अच्छा।
हाँ, मरने से पहले उसने घोषणा करवा दी थी कि अगले सवेरे जो व्यक्ति महल के सामने आए उसे राजा बना दिया जाए।
अच्छा।
हाँ, प्रातः होते ही फाटक खुला और संत सबसे पहले महल के सामने पहुंचा।
हम्म।
मंत्री ने राजा की आज्ञा अनुसार संत का राज्याभिषेक किया और संत राजा बन गए।
ले भाई, कहानी बदल गई।
<laughs> अब देखिए, इधर जब बसंत उठा और संत को नहीं देखा तो चिंता से भर उठा। अचानक ही उसके मुंह से दो लाल गिर पड़े।
अच्छा।
हाँ, वो समझ गया कि संत को कहीं ना कहीं का राजा बना दिया गया होगा।
हम्म।
अब बसंत घूमते हुए एक राज में पहुंचा। उस राज में सब बहुत दुखी थे।
हम्म।
एक राक्षसी रात में आती और जो भी सामने पड़ता उसे खा जाती।
अच्छा।
सब सभी आतंकित थे। राजा ने परेशान होकर घोषणा करवा दी, जो व्यक्ति राक्षसी को मारेगा उसे मैं आधा राज दे दूंगा और राजकुमारी का ब्याह भी उसी के साथ करूंगा।
हम्म। जी।
भाग्य की बात, उस रात राक्षसी ने बसंत को ही निगल लिया।
अच्छा।
हाँ, बसंत भी कम साहसी नहीं था। उसने चाकू से राक्षसी का पेट फाड़ दिया।
हम्म।
अब क्या हुआ, राक्षसी मर गई।
हम्म।
राजा ने जब सुना तो प्रसन्न होकर उसे आधा राज्य दे दिया और धूमधाम से राजकुमारी का ब्याह उसके साथ कर दिया।
चलिए, दोनों के पास राजपाट हो गया, Sant Basant के पास।
हाँ, कुछ समय बाद उसने सुना कि दूर किसी राज्य में राजा को जो भी Sant Basant की कहानी सुनाएगा उसे एक लाख मोहरें इनाम में दी जाएंगी।
जी। हम्म। अच्छा।
उस वो समझ गया। उसने साधु का रूप धारण किया और उस राजा के महल में पहुंचा। राजा से आज्ञा लेकर उसने Sant Basant की कहानी सुनाई। जैसे ही उसने राज दरबार में कहानी सुनाई, संत ने उसे पहचान लिया।
हम्म।
दोनों भाई गले मिले और फिर आनंद पूर्वक रहने लगे। साहस और धैर्य से ही मनुष्य विजयी होता है।
सच बात है, बिल्कुल। एक जन्म में कितने जन्मों की कथा समेट दी Sant Basant ने।
<laughs> हाँ
ये उनका आपसी प्यार था जो नाम बदलने से भी कभी बदला नहीं।
जी। हाँ।
आखिर में यही कहा जाना चाहिए, जैसे दिन बहुरे Sant Basant के, वैसे ही दिन बहुरे हमारे सुनने वालों के।
<laughs> जी।
तो उषा जी, बहुत धन्यवाद आपका mann ke mausam में शामिल होने के लिए और इतनी रोचक कहानी सुनाने के लिए।
हाँ।
नमस्कार।
नमस्कार नीलम जी।